इस वीडियो में हम लोग समझेंगे रिसोर्स क्या होते हैं, resources को कैसे क्लासीफाई किया गया है उसको देखेंगे, मतलब टाइप ऑफ resources कौन-कौन से हैं उसको हम समझेंगे। तो सबसे पहले हम समझते हैं रिसोर्स होते क्या है। तो ऐसी कोई भी चीज़ जिसको हम यूज करते हैं वो रिसोर्स हो जाता है। जैसे आप लोग अपनी टेक्स्ट बुक को यूज़ करते हैं वो रिसोर्स हो गया, पेन हो गया, अपने ब्रेन को आप यूज़ करते हैं, ये बोर्ड है इसका यूज़ हो रहा है, मैं आपको पढ़ा रहा हूँ तो मैं आपके लिए यूज़फुल हूँ। तो कहने का मतलब क्या है कि आप जितनी भी चीज़ें आप यूज़ करते हैं मॉर्निंग से लेके सोने के समय तक, वो सभी चीज़ें क्या है, resources हैं। तो ये तो हो गया रिसोर्स क्या होता है, और इसको थोड़ा हम और अच्छे से समझते हैं आपकी और अच्छी अंडरस्टैंडिंग के लिए। तो आप देख सकते हैं क्या है, everything in our environment which can be used to satisfy our needs, जो हमारी ज़रूरतों को पूरा करे वो सभी क्या है, resources हैं। लेकिन इसमें कुछ कंडीशन है, क्या है, टेक्नोलॉजिकली एसेसिबल होना चाहिए, इकोनॉमिकली फीजिबल होना चाहिए और कल्चरली एक्सेप्टेबल होना चाहिए। मतलब resources मान लीजिए हैं तो ज़मीन के अंदर है, लेकिन यदि टेक्नोलॉजी ना हो उसको निकालने की, तब वो रिसोर्स नहीं कहला पाएंगे। क्यों? क्योंकि हम उनका यूज़ ही नहीं कर पाएंगे। मान लीजिए जैसे ये आयरन की माइन है, अब आयरन तो नीचे था, उसको ह्यूमंस ने कैसे यूटिलाइज किया, टेक्नोलॉजी के हिसाब से ही तो उसने क्या है इसको एक्सट्रैक्ट किया और यूज़ करने लगा। तो resources के लिए क्या होना चाहिए, वो टेक्नोलॉजिकली एक्सेसिबल होना चाहिए। मतलब प्रेजेंट में जो टेक्नोलॉजी है उसके माध्यम से हम किसी भी ऑब्जेक्ट को यूज़ कर सकें, पहली कंडीशन। दूसरी क्या है, इकोनॉमिकली फिजिबल होना चाहिए। मतलब यदि हमें उस रिसोर्स को यूज़ करना है तो वो थोड़ा सस्ता ही हो, मतलब ऐसा ना हो कि हम लोग जो लागत है वो ज़्यादा लगा दें। मान लीजिए ये आयरन माइन ही है, अब इसको एक्सट्रैक्ट करने में ही बहुत ज़्यादा खर्चा आता है, तो फिर क्या होता है, resources हम उसको यूज़ ही नहीं करते। मान लीजिए आज भी देखिए बहुत चीज़ें जब महंगी हो जाती तो हम उसको यूज़ करना धीरे धीरे क्या है कम कर देते हैं या फिर बंद ही कर देते हैं। तो कोई भी चीज़ क्या होनी चाहिए, इकोनॉमिकली फीजिबल होनी चाहिए, मतलब सस्ती होनी चाहिए। फिर है कल्चरली एक्सेप्टेबल, जो भी कल्चर है या फिर जो सोसाइटी है वो उस चीज़ को एक्सेप्ट भी करे, तभी हम उसको रिसोर्स बोलेंगे। इसके और अच्छे एग्जाम्पल से आप समझिए, जैसे देखिए कई बार क्या होता है, जो शराब होती है तो उसको कई बार क्या है, जो हमारी सोसाइटी है वो अच्छी चीज़ कंसीडर नहीं करती है। भले ही लोग शादियों में बढ़िया डांस करते रहते हैं वो बात अलग है, तो जो दारू पी रहा है उसके लिए तो हो सकता है वो रिसोर्स हो जाए, लेकिन पूरी सोसाइटी की बात हम करते हैं तो वो उसके लिए रिसोर्स नहीं हो जाता सोसाइटी के लिए, वो उसको क्या है बैड चीज़ मानते हैं। क्लियर? और भले ही यदि उसका मेडिसिनल यूज़ देखें तो फिर यूज़ बढ़ जाता है। जैसे आप सैनिटाइजर में ही देखिए तो अल्कोहल कंटेंट रहता है, तो डिपेंड करता है कि वो किस तरीके को उसको हम लोग मेंशन कर रहे हैं या फिर उसको कैटेगराइज कर रहे हैं। तो यदि सोसाइटी भी उस चीज़ को एक्सेप्ट करे तब तो वो वेल एंड गुड रिसोर्स माना जाएगा।
दूसरा एग्जाम्पल और समझिए इसी तरीके से कल्चरली का, जितने भी ड्रग्स होते हैं, जैसे अफीम हो गया है ना, गांजा हो गया, तो इन सबको क्या है, जो सोसाइटी है वो एक्सेप्ट नहीं करती है। और वहीं देखिए चाय कॉफ़ी है, उसमें भी तो थोड़ा बहुत नशा रहता है, लेकिन उसको आज की डेट में जो सोसाइटी है उसने क्या उसको एक्सेप्ट कर लिया है। तो कहने का मतलब क्या है, जिसको कल्चर या फिर सोसाइटी एक्सेप्ट कर ले तो वो resources ज़्यादा अच्छे माने जाते हैं कंपेयर टू जिनको सोसाइटी एक्सेप्ट नहीं करती। तो ये तो हो गया resources क्या होते हैं। अब मेन रिसोर्स जो होता है वो होता है ह्यूमन बींग्स। बाकी resources तो हैं ही, लेकिन यूज उन resources कौन करता है, ह्यूमंस, अपने वेलफेयर के लिए। तो आप देखिए नेचर में बहुत से resources हैं और उनसे क्या है, टेक्नोलॉजी के माध्यम से ह्यूमन बींग्स इंटरेक्ट करता है और उसके लिए कुछ ना कुछ इंस्टीट्यूशंस बनाने ज़रूरी होते हैं। इसको आप और अच्छे से समझ सकते हैं इधर से। जैसे मान लीजिए ये आयरन माइन है, तो क्या है, नेचुरली हमें ये तो आयरन है पहले से ही है। अब उसको हमने क्या किया, टेक्नोलॉजी के माध्यम से उसको हमने क्या किया, बहुत सी बड़ी मशीनों के माध्यम से हमने क्या किया, उसको एक्सट्रैक्ट किया, बाहर निकाला और जो भी स्टील प्लांट्स थे वहाँ पास आयरन को हमने क्या किया, मैन्युफैक्चर किया। मतलब जो आयरन, जो बिल्कुल जो शुरुआत का लोहा होता है वो उतना मजबूत नहीं होता है, उसको फिर बाद में क्या किया जाता है, मैन्युफैक्चर किया जाता है और अच्छे से उसमें मजबूती लाई जाती है। तो स्टील प्लांट्स क्या है, बनाने पड़ते हैं। तो ये सब कौन करता है, जो भी एक्सट्रैक्शन है या फिर स्टील प्लांट्स बनाना, वो ह्यूमन बींग्स ही तो करते हैं। और उसके लिए एक इंस्टीट्यूशन होना चाहिए, मतलब जो उस पूरे रिसोर्स को डेवलप करने के लिए क्या हो, रिस्पॉन्सिबल हो। तो जैसे हमारे इंडिया में देखिए जितने भी स्टील का प्रोडक्शन होता है उसके लिए कौन जिम्मेदार है, सेल जिम्मेदार है, steel authority of India limited. इसी तरीके से हर चीज़ों के लिए अलग अलग इंस्टीट्यूशन बनाए गए हैं। तो ये तो हो गया रिसोर्स क्या होता है और कैसे इंटरेक्शन होता है फिजिकल एनवायरनमेंट का, टेक्नोलॉजी का और इंस्टीट्यूशंस का किसी भी रिसोर्स को यूटिलाइज करने में। क्लियर। अब हम समझते हैं रिसोर्स के क्लासिफिकेशन को। तो resources को कई तरीके से क्लासीफाई किया गया है, तो मेजर दो ही है, एक है नेचुरल और दूसरा है ह्यूमंस। अब नेचुरल में भी सब क्लासीफाई किया गया है, तो एक है रिन्यूएबल, दूसरा है नॉन रिन्यूएबल। रिन्यूएबल का मतलब होता है ऐसे resources जो कभी ख़त्म ही ना हो, जिनको हम बार बार यूज़ करते रहें, कोई दिक्कत नहीं। नॉन रिन्यूएबल का मतलब क्या है, ये भविष्य में ख़त्म हो सकते हैं, इसलिए हमें इनका यूज़ बहुत ही अच्छे से करना चाहिए। रिन्यूएबल को भी फिर और क्लासीफाई किया गया है कॉन्टीन्यूअस। कॉन्टीन्यूअस का मतलब क्या है, लगातार इनकी जो कमी है वो कभी आए ही ना। जैसे सोलर एनर्जी हो गया, विंड एनर्जी हो गया, तो इनकी कभी भी कमी नहीं आएगी। फिर होता है बायोलॉजिकल। बायोलॉजिकल में क्या आ जाएगा, जो भी नेचुरल वेजिटेशंस हैं और वाइल्ड लाइफ है। तो नेचुरल वेजिटेशन में जो भी फॉरेस्ट है वो सब आ जाएगा, ग्रास लैंड से वो आ जाएगा, और वाइल्ड लाइफ में जितने भी एनिमल्स हैं वो सब इसके अंतर्गत आ जाएंगे।
और फिर आप नॉन रिन्यूएबल में देखिए तो रिसाइकेबल एक होता है, एक होता है नॉन रिसाइकेबल। रिसाइकलेबल का मतलब क्या है, जिसको हम रिसाइकिल कर सकें, मतलब एक बार यदि हमने उसको यूज करा तो हम उसको दोबारा भी यूज कर सकें। जैसे आयरन, आयरन मान लीजिए एक बार ख़राब हो जाता है तो उसको दोबारा हम रिसाइकिल कर सकते हैं, थोड़ा बहुत इम्प्रूवमेंट करके, थोड़ा बहुत और आयरन कंटेंट ऐड करके उसको हम दोबारा यूज़ कर सकते हैं। इस तरीके से आप देखिए प्लास्टिक प्रोडक्ट्स जो होते हैं, प्लास्टिक ख़राब हो जाए तो उसको दोबारा जला के दोबारा रिसाइकिल हम कर सकते हैं ना। तो कुछ चीज़ें होती हैं रिसाइकेबल, कुछ होती हैं नॉन रिसाइकेबल, जो रिसाइकेबल नहीं है, मतलब एक बार ख़त्म तो ख़त्म। जैसे देखिए कोल है, जितने भी पेट्रोल डीजल है, वो मान लीजिए एक बार यदि ख़त्म हो गया तो उसको हम दोबारा यूज़ नहीं कर पाएंगे। नहीं तो फिर क्या है, पेट्रोल यदि एक बार ख़त्म हो उसको दोबारा रिसाइकिल करो तो इस तरीके से जो पेट्रोल की कीमत है वो तो बहुत कम हो जाएगी, उसकी कोई वैल्यू ही नहीं रह जाएगी। फिर लोग क्या करेंगे, एक लीटर पेट्रोल भरवाएंगे और बस उसी को बार बार रिसाइकिल करते जाएंगे, लेकिन ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो जिन चीज़ों को हम रिसाइकेबल नहीं कर सकते हैं, रिसाइकिल नहीं कर सकते हैं, वो आ जाएंगे किसमें, नॉन रिसाइकेबल में। एग्जाम्पल्स में फॉसिल फ्यूल्स, तो इसमें आ जाएगा कोल आ जाएगा, पेट्रोलियम आ जाएगा, डीजल है, नेचुरल गैस है, ये सब चीज़ें कि एक बार यदि यूज़ कर लिया तो वो ख़त्म। अब हम बात करते हैं types of resources. तो इनको क्लासीफाई करने के अलग अलग बेस हो सकते हैं। वो बेस हो सकता है ओरिजिन हो सकता है, एग्जॉस्टिबिलिटी हो सकता है, ओनरशिप हो सकता है, या फिर जो resources का जो स्टेज है डेवलपमेंट का वो हो सकता है। तो सबसे पहली बात हम करते हैं on the basis of origin. उत्पत्ति के आधार पर resources के दो टाइप होते हैं, एक होता है बायोटिक और दूसरा होता है नॉन बायोटिक। बायोटिक का मतलब होता है लिविंग थिंग्स, जो भी जिनमें जान हो या फिर जिनमें जीवन हो उनको हम बोलेंगे बायोटिक्स। जिसमें कौन कौन चीज़ें इंक्लूड जाएंगी, जितने भी ह्यूमन बींग्स हैं वो, इसके अलावा फ्लोरा एंड फौना, जितने भी प्लांट और एनिमल स्पीसीज हैं वो, इसके अलावा जितनी भी फिशेज हैं वो इसमें इंक्लूड हो जाएंगी बायोटिक्स में। लाइव स्टॉक, पालतू जानवर जो हैं, इसके अलावा जो बर्ड्स हैं वो भी बायोटिक के ही कंपोनेंट माने जाते हैं। और ये सभी क्या है, एक तरीके से जीवित हैं, इनमें कुछ ना कुछ ग्रोथ होती है। फिर दूसरे होते हैं नॉन बायोटिक, तो उनमें क्या है, नॉन लिविंग थिंग्स हैं, जैसे एटमॉस्फेयर अपना हो गया, वाटर है, सॉइल है, रॉक्स है, जितने भी मिनरल्स होते हैं वो सब। तो ये सब क्या है, नॉन बायोटिक हैं या फिर नॉन लिविंग्स हैं। लेकिन आपको एक चीज़ याद रखना है कि ये नॉन लिविंग थिंग्स भले ही हैं, लेकिन यदि ये ना हो तो ये बायोटिक भी क्या है, जीवित ना रहे। तो हम लोग भले बोलते हैं कि ये लिविंग थिंग्स हैं और ये नॉन लिविंग थिंग्स हैं, लेकिन यदि नॉन लिविंग थिंग्स ही ना हो ना तो ये लिविंग थिंग्स ऑटोमेटिकली ख़त्म हो जाएंगी। जैसे एयर, ऑक्सीजन हम ना लें तो दो मिनट के अंदर मर जाएंगे, पानी ना पिए तो बहुत दिक्कत हो जाएगी। इसके अलावा सॉइल, पूरा एग्रीकल्चर इसी पे डिपेंडेंट है। मिन जो रॉक्स हैं उसके नीचे बहुत से मिनरल्स पाए जाते हैं। तो आप समझिए, भले ही जो लिविंग थिंग्स हैं वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, लेकिन इनका जीवन भी पूरी तरीके से किस पर डिपेंडेंट है, नॉन लिविंग थिंग्स पर। तो जितनी ज़्यादा केयर हमें इनकी करना है, उससे ज़्यादा कहीं केयर हमें नॉन लिविंग थिंग्स की भी करना है। क्लियर? तो ये तो हो गया on the basis of origin. Resources का जो दूसरा टाइप है उसका बेस होता है एग्जॉस्टिबिलिटी, मतलब वो कब तक खत्म हो पाएंगे। तो उसमें एक होते हैं रिन्यूएबल और दूसरे होते हैं नॉन रिन्यूएबल। तो रिन्यूएबल का मतलब होता है ऐसे resources जो कभी खत्म ही ना हो, उनका हम कितना भी यूज़ करें कोई दिक्कत नहीं है। दूसरे होते हैं नॉन रिन्यूएबल, कि जिनका हमें यूज़ क्या है बहुत सतर्कता से करना पड़ता है, क्योंकि यदि एक बार ये खत्म हो गए तो दोबारा जल्दी नहीं बन पाते हैं, बहुत लंबा समय लगता है इनको दोबारा रिप्लेनिश होने में। तो रिन्यूएबल में कौन कौन सी चीज़ें इंक्लूड हैं? सोलर एनर्जी इंक्लूड है, विंड एनर्जी इंक्लूड है, इसके अलावा जो हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी बनती है वो, फॉरेस्ट हो गए और सॉइल है ये। तो ये सब कैसे हैं, रिन्यूएबल हैं, मतलब इनको हम बार बार यूज करें, कितना भी यूज करें, ज़्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन इनका भी हम मिसयूज नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आप देखिए फॉरेस्ट resources भले ही रिन्यूएबल कैटेगरी में आते हैं, लेकिन हम ज़्यादा यूज़ करें, डिफॉरेस्टेशन करें तो दिक्कत हो जाएगी। सॉइल को भी एक तरीके से प्रॉपर तरीके से यूज ना करें तो सॉइल की फर्टिलिटी कम हो जाएगी, दिक्कत हो सकती है। वाटर को यदि हम प्रॉपर तरीके से कंजर्व ना करें, पॉल्यूशन से ना बताएं तो दिक्कत हो जाएगी। तो मतलब भले ही ये रिन्यूएबल हैं, लेकिन फिर भी हमें इनका यूज़ बहुत ही सतर्कता से करना चाहिए। फिर दूसरे होते हैं नॉन रिन्यूएबल, मतलब जो एक बार यूज़ किए और ख़त्म हो गए तो फिर उनको हम दोबारा जल्दी रिप्लेनिश नहीं कर पाते, मतलब इनमें एग्जॉस्टेबल का नेचर होगा, मतलब ये ख़त्म हो सकते हैं। उसमें क्या है, जैसे कोल्स है, ना केवल कोल्स बल्कि जितने भी मिनरल्स हैं, आयरन हो सकता है, टिन हो सकता है, मैंगनीज हो सकता है, बॉक्साइट हो सकता है, जितने भी मिनरल्स हैं वो सभी कैसे हैं, नॉन रिन्यूएबल टाइप के हैं। फिर होता है जो भी फॉसिल फ्यूल्स हो गए, जितने भी पेट्रोल डीजल है, इसके अलावा नेचुरल गैस है, ये सब भी क्या है, रिन्यूएबल नहीं है। कैसे हैं, नॉन रिन्यूएबल है, मतलब ये खत्म हो सकते हैं और एक बार यदि खत्म हो गए तो ये जल्दी रिप्लेनिश भी नहीं हो पाते हैं। इसलिए तो बोला था कि हमें पेट्रोल और डीजल की क्या है, बहुत बचत करना चाहिए। resources का तीसरा टाइप जो होता है क्लासिफिकेशन का, वो होता है on the basis of ownership, कि उस रिसोर्स का मालिक कौन है। तो एक हो सकता है पर्सनल हो सकता है, दूसरा हो सकता है कम्युनिटी, तीसरा हो सकता है नेशनल और चौथा हो सकता है इंटरनेशनल। मतलब उस resources का कोई व्यक्ति भी तो मालिक हो सकता है। जैसे ये पेन है तो मैं यूज़ कर रहा हूँ, आप सेल फोन लिए होंगे तो आप सेल फोन आपकी पर्सनल प्रॉपर्टी है, जो भी फार्मर्स होते हैं उनके खेत अपनी पर्सनल प्रॉपर्टी है। तो मतलब वो सभी चीज़ें जिनके मालिक स्वयं में कोई एक व्यक्ति हो, जो भी घर होता है वो किसी एक व्यक्ति का होता है, तो वो सब किसमें आ जाएगा, पर्सनल प्रॉपर्टी में आ जाएगा। दूसरा होता है कम्युनिटी। कम्युनिटी मतलब क्या है, किसी एक व्यक्ति का उस पर अधिकार ना होके पूरी कम्युनिटी का या फिर पूरे समुदाय का उस पर अधिकार होगा। जैसे जो भी गांव में आप देखिए पेस्चर लैंड देखने को मिलती है, चारागाह है, तो उधर पर सभी लोग क्या है अपने पशु को ले जा सकते हैं।
इसके अलावा जो भी पॉन्ड्स हैं, तालाब हो गए, टेम्पल्स हो गए, तो वहाँ पे सभी लोग जा सकते हैं ना, पूरी कम्युनिटी जा सकती है। शहरों में आप बात करें तो जितने भी प्ले ग्राउंड्स होते हैं और जो भी पार्क्स हैं वहाँ पे सभी लोग जा सकते हैं। तो ये किसी एक व्यक्ति की प्रॉपर्टी ना होकर पूरी कम्युनिटी की प्रॉपर्टी होती है। तो एक हो गया पर्सनल, दूसरा हो गया कम्युनिटी, तीसरा होता है नेशनल resources. तो नेशनल में क्या है कि हमारे देश के अंदर या फिर किसी भी देश के अंदर जितने भी resources हैं वो किस में आ जाएंगे, नेशनल resources में। इवन दो जो भी पर्सनल और कम्युनिटी resources हैं ये एक तरीके से पार्ट ही आप मानिए नेशनल resources का। इन resources को हमारी जो गवर्नमेंट है, सेंट्रल गवर्नमेंट, वो जब चाहे यूटिलाइज कर सकती है। जैसे अब देखिए जो जितने भी ये खेत हैं, यदि सरकार को अब रोड बनाना है या फिर रेलवेज बनाना है या फिर हॉस्पिटल या फिर यूनिवर्सिटी बनाना है तो वो इसको आसानी से यूज़ कर सकती है और आप उस पर कोई दबाव भी नहीं डालेंगे, नहीं ये तो मेरा खेत है इधर से रोड नहीं निकलेगी, तो वो नहीं चलेगा। नेशनल हाईवे है, उनको क्या स्ट्रेट लाइन चाहिए या फिर जो रेलवेज वो क्या है स्ट्रेट लाइन में ही तो चलते हैं ना। तो अब आप बोलेंगे नहीं मेरा इधर पास खेत है यहाँ से नहीं आएगी, तो क्या ट्रेन ऐसे मुड़ेगी थोड़ी ना। गांव में आपको थोड़ा बहुत हो सकता है रोड मिल जाए टेढ़ी मेढ़ी, तो वो लोकल लेवल होता है, वहाँ पे जो भी बड़े किसान हो सकते हैं या फिर जो कॉन्ट्रैक्टर होगा रोड बनाने का, वो थोड़ा बहुत बात मान लेंगे। लेकिन ये जब बात करेंगे नेशनल हाईवे की तो वहाँ पर ये सब चीज़ें नहीं देखी जाती हैं। वहाँ पास क्या है, एक स्टेट हाईवे ही चाहिए जितना पॉसिबल हो सकता है। कई बार तो मजबूरी में मोड़ना ही पड़ता है, मान लीजिए कोई माउंटेन आ गया, रिवर्स है तब। और बेसिकली इनको क्या है, स्टेट चाहिए, तो इसमें फिर जिसकी भी ज़मीन आएगी वो सब क्या है, नेशनल गवर्नमेंट या फिर जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो यूटिलाइज कर लेगी। क्लियर। और जितने भी फॉरेस्ट हैं, जितने भी मिनरल्स हैं, वो सभी क्या है, नेशनल प्रॉपर्टी मानी जाती है। मतलब ए टू जेड हमारे देश के अंदर जितनी प्रॉपर्टी है वो सब किसकी मानी जाती है, हमारे देश की, और बाद में वो है पर्सनल। ठीक है, ये आपको याद रखना है। फिर चौथे होते हैं इंटरनेशनल resources. तो इंटरनेशनल resources का मतलब क्या होता है, किसी एक देश का अधिकार ना होके उधर पर सभी देशों का अधिकार है। मतलब हमारे जो इंडिया का जो बॉर्डर है तो वहाँ से 12 नॉटिकल माइल्स तक या फिर 22.2 किलोमीटर तक ही हमारे देश का अधिकार है या फिर किसी भी देश का उस ओशियन पे। उसके बाद फिर हमारे देश का अधिकार नहीं होता है। थोड़ा बहुत अधिकार मान लीजिए रहता है 200 नॉटिकल माइल्स तक जो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन होता है वो, तो हमारे इंडिया को जो मैग्नीज हम निकालते हैं इंडियन ओशियन से, तो इंडिया को थोड़ा बहुत राइट दिए भी गए हैं एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में यूटिलाइज करने के। लेकिन ये सब जो ओशियंस हैं वो प्रॉपर्टी किसी एक कंट्री की नहीं मानी जाती। जैसे हम यही बात करें, जो ये इंडियन ओशियन है, ये पैसिफिक ओशियन है, ये अटलांटिक ओशियन है, अब हम पूछें कि ये किस देश का पार्ट है, तो किसी भी देश का नहीं है। यहाँ पर जितने भी शिप्स हैं वो आसानी से आ जा सकती हैं। तो हम क्या कह सकते हैं, जितने भी ओशियंस हैं वो एक तरीके से इंटरनेशनल resources हैं। फिर आप देखिए अंटार्कटिका जो कॉन्टिनेंट है, तो ये सभी जो कॉन्टिनेंट्स हैं उनमें तो देश है ना, यूरो एशिया में बहुत से देश हैं, यूरोप में बहुत से देश हैं, अफ्रीका में देश हैं, ऑस्ट्रेलिया में है ना, नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका में। तो मतलब इधर के जितने भी प्रॉपर्टी वो किसी ना किसी क्या है, एक देश की होगी। लेकिन अंटार्कटिका ऐसा कॉन्टिनेंट है जो इनहेबिटेंट है, मतलब वहाँ पास क्या है, लोग रहते ही नहीं। तो आप क्या कह सकते हैं, इधर पास जो अंटार्कटिका कॉन्टिनेंट है वहाँ पास सभी देशों के लोग जा सकते हैं और बेसिकली जो रिसर्च पर्पज उनका होना चाहिए। अब ऐसा नहीं कि इधर घर बनाने चले जाएं, ठीक है। तो ये भी एक तरीके से क्या है, इंटरनेशनल रिसोर्स का क्या है, एग्जाम्पल है हमारा अंटार्कटिका जो कॉन्टिनेंट है वो। फिर आप देखिए स्पेस, अब स्पेस पर भी किसी एक कंट्री का राइट नहीं है। जैसे मून मिशन भेजा जाना है, भारत के द्वारा हो चाहे अमेरिका, चाहे कोई भी कंट्री भेज सकती है। इसी तरीके से वीनस में जाना है, मार्स में जाना है या फिर स्पेस में जाना है कहीं पास भी, तो उधर पे अभी किसी भी देश का राइट नहीं है। कोई भी क्लेम नहीं कर सकता कि मार्स ये हमारे देश का पार्ट है या फिर जुपिटर हमारे देश का पार्ट है, नहीं, वो तो इंटरनेशनल रिसोर्स है ना। तो सब इसलिए सभी देश क्या सैटेलाइट लॉन्च करते रहते हैं। तो ये तो हो गए क्या इंटरनेशनल resources. रिसोर्स के टाइप्स का चौथा बेस हो सकता है कि जो रिसोर्स हैं उनका डेवलपमेंट कितने स्तर तक हो चुका है, मतलब on the basis of status of development. तो चार तरीके से इसको भी कैटेगराइज किया जाता है। एक होता है पोटेंशियल resources, दूसरा होता है डेवलप्ड, तीसरा होता है स्टॉक और चौथा होता है रिजर्व्स। तो इन सभी को हम वन बाई वन समझते हैं। तो सबसे पहला क्या है, पोटेंशियल resources. मतलब resources तो वो हैं, उसमें बहुत पोटेंशियल है, लेकिन हम उसको यूटिलाइज नहीं कर रहे हैं। जैसे आप देखिए जितना भी ये राजस्थान और गुजरात वाला रीजन है, यहाँ पास सोलर एनर्जी के पर्याप्त मात्रा में स्कोप है, फिर भी अभी हम लोग क्या है यहाँ पास पर्याप्त मात्रा में सोलर पैनल्स नहीं लगा रहे। तो पोटेंशियल है, पोटेंशियल मतलब क्या होता है, क्षमता है, भले ही हम उसको यूटिलाइज नहीं कर रहे। तो जैसे मैंने बताया राजस्थान और गुजरात में क्या है, सोलर एनर्जी का स्कोप है। इसी तरीके से आप जितने भी ये कोस्टल रीजन्स देखें तो यहाँ पास जो विंड एनर्जी है उसका भी बहुत ज़्यादा स्कोप है, लेकिन अभी जितने ज़्यादा विंड टर्बाइंस लगना चाहिए थे इस रीजन में, अभी वो नहीं लगे। हम लगाएं अभी तो क्या है, यूटिलाइज कर सकते हैं, तो मतलब क्या है, पोटेंशियल तो है। तो ये होते हैं पोटेंशियल resources. फिर दूसरे होते हैं डेवलप्ड resources, मतलब पोटेंशियल था भी और जिसको हम यूटिलाइज भी कर रहे हैं और डेवलप्ड भी कर चुके हैं। जैसे कई जगह सोलर पैनल्स लगाए जा चुके हैं, कई जगह विंड टर्बाइंस लगी हुई हैं, तो मतलब क्या है वो डेवलपमेंट स्टेज में हैं। जो भी खेत में हम लोग खेती करते हैं वो क्या है, डेवलपमेंट स्टेज में। कई मिनरल्स हम निकाल रहे हैं वो क्या है, डेवलपमेंट स्टेज में, मतलब जिनको हम कंटिन्यू यूज कर रहे हैं वो किसमें आ जाएंगे, डेवलप्ड में हो जाएंगे। या फिर एक्सट्रैक्ट करने ही वाले हों, भले ही अभी डेवलप ना आ पाए हों, लेकिन फिर भी हम उनको यूज कर सकते हैं नियर फ्यूचर में पाँच से दस सालों के अंदर ही, तो वो किसमें आ जाएंगे, डेवलप्ड में। तीसरा होता है स्टॉक। स्टॉक का मतलब क्या होता है कि ऐसे resources जिनको हमें पता तो है कि हाँ ऐसा से ऐसा होता है, लेकिन जो प्रेजेंट की टेक्नोलॉजी है उससे हम उसको यूज नहीं कर पाते। जैसे हम सभी जानते हैं कि जो वाटर है वो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का क्या है, मिक्सचर है, लेकिन हम लोग हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को एक्सट्रैक्ट अलग नहीं कर पाते हैं। अलग कर भी पाते हैं तो लैब्स में कर पाते हैं बहुत स्मॉल स्केल पर, लार्ज स्केल पर हम लोग हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को अलग नहीं कर पाते। और यदि ऐसा हम भविष्य में करने में सक्षम हो जाएंगे तो हमारी जो एनर्जी का क्राइसिस है वो बहुत हद तक क्या खत्म हो जाएगा, क्योंकि भविष्य में जो हाइड्रोजन है उसको फ्यूल के रूप में एक तरीके से कंसीडर किया जाएगा, और ये जो हाइड्रोजन फ्यूल होगा ये बहुत कम एमिशन करता है, जितना भी मतलब एयर पॉल्यूशन बहुत कम होगा, ठीक है, जीरो एमिशन, और इसकी इफिशियंसी भी ज़्यादा रहती है, मतलब पेट्रोल डीजल में जितनी गाड़ी चलेगी उससे ज़्यादा कहीं हाइड्रोजन फ्यूल से चलेगी, तो ये बेस्ट माना जाएगा भविष्य में। लेकिन प्रेजेंट में हम भी हमारे पास क्या है, उतनी अच्छी टेक्नोलॉजी नहीं है कि हम लोग हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को लार्ज स्केल पर क्या है अलग कर सकें और हाइड्रोजन को एज अ फ्यूल यूज कर सकें। क्लियर? इस तरीके से हम जानते हैं कि हमारे इन पूरे वर्ल्ड में जो भी वाटर है, resources तो पर्याप्त मात्रा में 71% एरिया में वाटर है, लेकिन फिर भी ड्रिंकिंग वाटर की कमी है। तो आप देखिए 71% पर तो क्या है, ओशियंस ही है। तो जो डीसेलिनाइजेशन का जो प्लांट लगाया जाता है, मतलब ओशियन वाटर को क्या करना, फ्रेश वाटर में कन्वर्ट करना, तो इस तरीके के प्लांट्स लगाए जाते हैं। और इन प्लांट्स को लगाने का जो कॉस्ट है वो अभी बहुत ज़्यादा है। तो ये भी अभी क्या एक तरीके से जो ओशियंस हैं वो ड्रिंकिंग वाटर के रूप में यूज़ करने के लिए अभी क्या है, स्टॉक ही है। भविष्य में जब अच्छी टेक्नोलॉजी आएगी और सस्ती भी होगी तब हम क्या करेंगे, उसको यूज़ करने लगेंगे। तो मतलब हम क्या कह सकते हैं, ऐसे resources जिनका हमें नॉलेज तो है लेकिन जो प्रेजेंट की टेक्नोलॉजी है उससे हम अच्छे से उसको यूटिलाइज नहीं कर पाते। क्लियर? इस तरीके से आप देखिए अंटार्कटिका जो कॉन्टिनेंट है उसमें बहुत से मिनरल्स दबे हुए हैं, हमें पता है, लेकिन अंटार्कटिका कॉन्टिनेंट के ऊपर इतनी मोटी बर्फ की लेयर है कि आप उसको जल्दी एक्सट्रैक्ट नहीं कर पाएंगे। तो वो सब किस में आ जाएंगे, स्टॉक्स में आ जाएंगे। फिर होता है चौथा रिजर्व्स। रिजर्व्स क्या है, स्टॉक्स का ये एक तरीके से सबसेट माना जाता है ये। लेकिन हम इसमें अच्छी बात क्या है रिजर्व्स में कि इनको हम प्रेजेंट टेक्नोलॉजी से यूज कर सकते हैं। स्टॉक्स में क्या है, हमें पता है कि ये resources होते हैं, ऐसे ऐसे होते हैं, लेकिन हम इनको प्रेजेंट टेक्नोलॉजी से यूज नहीं कर पाते। लेकिन रिजर्व्स में क्या है, हमें पता है कि हाँ यहाँ पास resources हैं और प्रेजेंट टेक्नोलॉजी से हम यूज भी कर सकते हैं, लेकिन अभी हम कर नहीं रहे। जैसे जितनी भी डैम्स हैं, इंडिया में बहुत डैम्स बने हुए हैं और हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट भी हो रही है, लेकिन अभी भी बहुत ज़्यादा रिजर्व्स है हमारे इंडिया में। जैसे अरुणाचल प्रदेश में भी बहुत ज़्यादा डैम्स बनने वाले हैं, है ना। इस तरीके से जो फॉरेस्ट हैं उनको भी प्रॉपर तरीके से अभी यूटिलाइज नहीं किया गया है। तो मतलब ये सब क्या है, रिजर्व्स हैं।